दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं इसके बारे में मैं आपको कुछ पहना चाहता हूं सांप काट लेका है तो क्या करें कम से कम खर्चे में या बिना खर्चे में उसका इलाज कर सकते हैं बहुत आसान है कुछ भी मुश्किल नहीं एक इलाज तो आपको बिल्कुल फ्री का बताता हूं जिसमें कुछ भी खर्चा नहीं होता है सांप काड़ता है तो पहले तो आपको मैं जान करीन हूं कि भारत में करीब साड़े पांच सो किसम के सांप है पांच सो पचास वेराइटी है जैसे कोगरा है, वाइपर है, रसल्स वाइपर है, करत है ऐसी पांच सो पचास किसम की सांपों की वेराइटी है जाती आए इन मैंसे मुश्किल से दस सांप है जो जहरी ले है सिर्फ दस बागी सभी नौन पॉईजनस है इसका मदलब क्या हुआ पांच सो चारी सांप ऐसे हैं जितके कार्टने से कुछ नहीं होगा आपको बिल्कुल चिता मत करिए लेकिन सांप का डर इतना है कि कई बार वो हर्ट अटेक से मर जाता है आपको जहर से नहीं मरता कार्डियकरेस से मर जाता है हर्टेक से मर जाता है तो वो डर बहुत होता है, मन में, तो ये दर निकलना चाहिए, और ये दर तब निकलेगा जब आपको ये मालूम है, कि 550 किसम के सापों में सिर्फ 10 हैं जो जहरीले हैं, जिनके काटने से कोई मरता है, उनमें सबसे जहरीला जो साप है, उसका नाम है रसल्स वाइपर, उसके इस बाद है करेट, फिर है वाइपर, फिर है कोब्रा, किन कोब्रा जिसको आप कहते हैं, काला नाम, ये चार तो बहुत ही जहरीले, अगर इन्हों ने काट लिया है, तो 99% चांसेद हैं कि देथ होगी, लेकिन आप अगर थोड़ी होशियारी दिखाएंगे, तो आप पेश सामने की दो दान्त होते हैं, उन में पॉईजन है, और वो ऐसे करके मारता है, तो दोनों दात अंदर खुश जाएंगे, और ब्लड में वो छोड़ देता है अपना पॉईजन, तो फिर ये पॉईजन ब्लड में मिक्स होके उपर की तरफ चलता है, मान भीजे, यहां काटा है, तो यहां से फिर ब्लड उपर की तरफ जाएगा, और हर्ट तक पहुंचेगा, फिर पूरी बॉड़ी में आएगा, पाउं में काटा है, तो लीचे से उपर की तरफ आएगा, फिर हर्ट में आएगा, फिर बॉड़ी में कहीं भी काटेगा, तो हर्ट तक जाएगा, और पूरे blood में पूरी body में उस जहर को पहुचने में तीन गंटे लगेंगे। मतलब यह है कि patient तीन गंटे तक तो नहीं ही मरेगा। जब पूरे brain के एक एक part में जहर पहुच जाएगा, हर जगे जहर पहुच जाएगा, तब ही उसकी death होगी, otherwise नहीं होगी। तो तीन गंटे का time है आपके पास, patient को बचाने के लिए, तो उस तीन गंटे में आप थोड़ा कुछ कर लें तो बहुत अच्छा है। क्या कर सकते हैं, सबसे आसान एक तरीका है कि हमारे घर में एक पुराना कोई injection, injection सिरिंज वाला होता है, जिससे हम inject करते हैं। तो उसमें आगे जो सुई वाला part है, उसको cut करना है, blade से। इंजेक्शन में आगे जो सुई निडिल लगाते हैं, नहीं नहीं, सुई को जहां लगाते हैं वो part कट करना है, प्लास्टिक वाला, यस। तो जैसे ही आप उसको cut करेंगे, तो वो एक suction pipe के जैसा हो जाएगा injection, है ना, pipe जैसा हो जाएगा, पीछे उसमें खीचने के लिए suction हो गया, और आगे वो hole है, तो आपको सिर्फ यह करना है कि body में जहां भी सांप ने उसको काटा है, वो दोनो points आपको ढूम लें, और वो easily locate हो जाते हैं, कैसे locate होते हैं, जहां भी सांप काटता है, तो वहाँ सूजन आ जाती है, तुरंत immediate swelling आ जाती है, तो body में कहीं भी हिस्सा फूला हुआ आपको दिख गया, तो बस वहीं ढूनेंगे, दोनों निशान उसके दांद के देख जाएंगे, टौर्च लगा के देख तो बिल्कुल साफ देखते हैं, अब क्या करना है, कि जो injection आपने syringe वाला आगे से cut कर दिया, जहां पर needle लगाते हैं, तो उसका जो hole है, उसको जहां छेद है, वहां पर रखके खीचना है पीछे से, suction pipe की तरह से उसको use करेंगे, तो जैसे आप खीचना शुरू करेंगे, तो vacuum बन जाएगा, vacuum बन जाएगा, आप जानते हैं, बच्चे लोग पिचकारी का इस्तेमाल करते हैं, जब होली आती है, तो एक पिचकारी आती है, खीचते हैं, फिर उसको pump करते हैं, वैसे ही कुछ injection को use करना है, इंजेक्शन के आगे जहां needle लगती है, उसको blade से cut करना है तो वहां पर एक hole बढ़ा हो गया, उस hole को exactly जहां पर सामने काटा है, जो point आपको दिख गया, मैंने का न सूजन आएगी, लाल पढ़ जाएगा, वहां पर दोनों point उसके दिखाई देंगे, दात के दो निशान, वहां पर आपको जो injection का hole है, उसको रखना है, ऐसे करके, औ तो पूरा injection जो है न सिरिंज वो चिपक जाएगा, चिपक गया तो इसका माने vacuum create हो गया, फिर आसरी से जब आप खीचेंगे तो सारा blood उसमें भर जाएगा, और blood के साथ सारा poison भी उसमें निकल आएगा, आप एक बार खीचेंगे, कुछ blood निकलेगा, फिर वहां पर दूसर जाएगे, फर्स टाइम में तो आप देखेंगे, वो थोड़ा blackish होगा, blood, उसका रंग dark होगा, blackish होगा, तो समझ लीजे इसमें poison mix हो चुका है, poison mix हो चुका है, तो जब तक वो blackish और dark red color का blood निकलता है, दो तीन बार में आप खीच लीजे, उतने में ही सारा poison निकल जाता है, क्योंकि साम जो poison छोड़ता है blood में, वो कुछ जादा नहीं होता है, 0.5 milligram के आसपास होता है, इससे जादा नहीं होता, क्योंकि उसके दान्त में इससे जादा रही नहीं सकता, तो 0.52, 0.6 milligram है, दो तीन बार आपने blood खीच लिया, उसमें निकल गया, जैसे ही आप इसको खीचेंगे, तो patient में आपको changes दिखाई दे जाएगे, उसमें चेतना आ जाएगी, consciousness आ जाएगी, साम जब काट लेता है और उसके blood में जहर आ जाता है, तो व्यप्ति unconscious हो जाता है, या semi-conscious होता है, जैसे ही आप खीचना शुरू करेंगे, उसके blood को, impure blood को, उसमें consciousness आ इसी injection को, जो मैंने आप से कहा, कहां से cut करना है, जहां आप syringe का needle लगाते हैं, जहां सूई लगाते हैं, इसी injection को beach से cut कर दीजे, exactly beach से, 50% इदर, 50% इदर, beach में cut कर दीजे, तो pipe और बड़ा हो जाएगा, उसका hole जो है और बड़ा होगा, और उसको रख्या भी खीचेंगे तो एक बार में ही सारा blood कीच लेता है, बड़ा injection लेंगे, बड़ी सिरिंज होगी, तो जल्दी काम होगा आपका, तो बड़ी सिरिंज लेकर आप इसको कर लीजे, आपके पास कोई medicine नहीं है, कोई first rate नहीं है, कोई doctor नहीं है, लेकिन पुराना दुराना कही injection पढ़ा हुआ मिल जा, उसी के यूस से आप ये शुरू कर सकते हैं, ये first rate की बात है, दूसरा, एक medicine, आप चाहें तो हमेशा घर में रखिए, बहुत सस्ती है, होमियोपेथी में आती है, एक medicine, उसका नाम है नाजा, N-A-J-A, नाजा, होमियोपेथिक medicine है, किसी भी होमियोपेथी शॉप म मिलेगी, N-A-J-A, नाजा, और इसकी potency है 200, दो सो, नाजा, उसके आगे लिखे 200, दो सो, ये medicine 5 milliliter खरीद के रखिए घर पे, 5 milliliter सफिशेंट है, सो लोगों की जान इससे बच जाएगी, और इसकी cost सिर्फ 5 ही रुपर है, 5 रुपर में ही आती है, पटियाला में शायद थोड़े महगे देते हैं, क्योंकि कल का मेरा experience है, मैं कल एक होमियोबेथी शॉप में गया था, तो वो 10 रुपर मांगता है, तो ठीक है, 10 रुपर, otherwise ये medicine अगर आप दिली से कहीं से, गिलंदर से कहीं से करी देंगे, तो 5 ml 5 रुपीज पहीं आता है, इसकी एक बोटल भी आती है, 100 ml की, वो 60 या 70 रुपर में आती है, और 100 ml की बोटल से कम से कम 10,000 लोगों की जाना बचा सकते हैं, जिनको सांप ने काटा है, और ये जो medicine है, नाजा, ये दुनिया के सबसे खराब सांप का ही poison है, जिसको मैंने बोला करेत, करेत का poison सबसे खरा लिया है, तो फिर भगवान ही बचा सकता है, medicine भी जल्दी काम में आती है, उसी का ये poison है, लेकिन dilution में है, dilute form में है, इसलिए घबरानी की कोई बात नहीं, और आप आईरुवेद का एक सिध्धान्त जानते हैं, लोहा लोहे को काटता है, जब जहर चला जाता है शरीर में नहीं कितनी है, एक एक ड्रॉप उसके जीप पर डालना है, पेशेंट के जीप पर, एक बार डाल दीजे, दस मिनट बाद फिर और एक बार डाल दीजे, और दस मिनट बार एक बार डाल दीजे, बस एक बार डाल के छोड़ दीजे, ये पेशेंट की जिंदगी को हमेशा के लिए बचा लेगी और मैंने आपसे कहा कि एलोपेथी में जो एंटी वेनम इंजेक्शन है वो अविलेबल नहीं होते हैं आप अगर पट्याला का कोई सरकारी हस्पताल हो वहां जाके पूछे तो कहेगा नहीं अविलेबल है वो कहेगा चंडीगड जाओ या कहेगा पीजी आप चंडीगड आंप लेके जा रहे हैं वहां भी इंजेक्शन मिले तो दस पंद्रह हजार से लेके बीस हजार के बीच में उसकी कीमत है और वो आठग- पंद्रह तक तो चूब इंजेक्शन की तुलना, एंटिवेनम इंजेक्शन की तुलना, तो ये जानकारी आप हमेशा याद रखें अपने जीवन में, पता नहीं कब काम आ जाए, हो सकता है आपके ही जीवन में काम आ जा, हो सकता है आपके फैमिली के किसी के, या बडोसी के किसी के, ये मालूम रहे आपके पास कि ये medicine नाजा है, available है, homeopathic की किसी भी दुकान पर आसानी से मिल सकती है, आप जाके खुद खरीद के इसको घर में रख सकते हैं, liquid form में ले लीजेगा, जब भी किसी को सांप ने काटा है, इसकी एक एक ड्रॉप दस मिनट के अंतर पर तीन बार जीप पर डाल पर इतना सा खरीट है, तो सांप के काटने का इलाज आप इससे कर सकते हैं, अपना भी दूसरों का भी दूस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें